Uddhav Thackeray के इस्तीफे के साथ ही महाराष्ट्र की महाभारत का क्लाइमेक्स पूरा हो गया है। महाराष्ट्र की सियासत पर फिर से बीजेपी का कब्जा होने जा रहा है, लेकिन इस खेल के सबसे बड़े खिलाड़ी निकले Uddhav Thackeray. ठाकरे ने आखिरी बॉल पर छक्का मारकर पूरी बाजी पलट दी है। अब वो भले ही सत्ता में ना हो, लेकिन हार के भी जीत गए हैं Uddhav Thackeray. तो कैसे बने Uddhav Thackeray बाजीगर? कैसे महाराष्ट्र की सियासत में उद्धव के दांव से बीजेपी आ गई है बैकफुट पर? महाराष्ट्र में ही नहीं, अब राष्ट्रीय राजनीति में भी अपना नाम कर गए Uddhav Thackeray. क्या एक बार फिर मजबूती से सत्ता में वापसी करेगी ShivSena? नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख। आप सभी का हमारी इस स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। अपनी इस रिपोर्ट में विस्तार से चर्चा करेंगे महाविकास अघाड़ी के भविष्य की, कैसे उद्धव के दांव से बागी एकनाथ शिंदे को मिली मात। साथ ही आपको बताएंगे कि महाराष्ट्र के इस सियासी खेल में कैसे Uddhav Thackeray बन गए असली हीरो। तो देखते रहिए, जल्द मजबूती के साथ वापसी करेगी ShivSena. Sanjay Raut के तेवर अब पहले से ज्यादा सख्त हैं। उनके तेवरों से साफ है कि ShivSena शांत बैठने वालों में से नहीं है। बीजेपी ने भले ही अपनी चालबाजियों से सियासत की ये बाजी जीत ली हो, लेकिन इस खेल के असली हीरो तो Uddhav Thackeray हैं, क्योंकि ShivSena वो जख्मी शेर बन गया है जो पहले से ज्यादा खतरनाक है। बहुमत परीक्षण पर सुप्रीम कोर्ट का आदेश आने के कुछ वक्त बाद ही सोशल मीडिया पर लाइव आकर ठाकरे ने कहा कि वो नहीं चाहते कि शिव सैनिकों का खून बहे, इसलिए वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री का पद छोड़ रहे हैं। उन्हें पद छोड़ने का कोई दुख नहीं है। Uddhav Thackeray ने विधान परिषद की सदस्यता भी छोड़ दी है। इसके बाद वो राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को इस्तीफा देने राजभवन पहुंचे। इससे पहले बुधवार रात करीब 9 बजे सुप्रीम कोर्ट ने बहुमत परीक्षण पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। महाराष्ट्र राज्यपाल ने गुरुवार शाम 5 बजे तक बहुमत परीक्षण के लिए कहा था। Uddhav Thackeray ने ShivSena के बागी विधायकों पर भी निशाना साधा। Uddhav Thackeray ने अपने संबोधन की शुरुआत महाविकास अघाड़ी गठबंधन के सदस्य दलों कांग्रेस और एनसीपी को धन्यवाद देने के साथ की। उन्होंने ढाई साल के कार्यकाल में सरकार की उपलब्धियों को गिनाया। Uddhav Thackeray का ये भाषण उनकी आगे की रणनीति को भी बयां कर गया। तो क्या कुछ कहा Uddhav Thackeray ने, चलिए हम आपको बताते हैं। मैं कुर्सी छोड़ रहा हूं। पिछले बुधवार को ही मैंने वर्षा छोड़ दिया था और मातोश्री आ गया था। मुझे मुख्यमंत्री पद छोड़ने का कोई दुख नहीं है। जब कुछ अच्छा हो रहा होता है तो नजर तो लगती ही है। रिक्शे वाले और पान वाले को ShivSena ने मंत्री बनाया। ये लोग बड़े हो गए और हमें भी भूल गए। जिन्हें हमने बड़ा किया, जो कुछ दिया जा सकता था वो दिया, वही लोग नाराज हैं। ShivSena और बाला साहेब ठाकरे की वजह से राजनीतिक रूप से बड़े बागियों को उनके मुख्यमंत्री पद से हटने पर खुश और संतुष्ट होने दें। मैं संख्या बल के खेल में शामिल नहीं होना चाहता हूं। मैं शर्मिंदा महसूस करूंगा अगर मैं देखूंगा कि पार्टी का एक भी सहयोगी मेरे खिलाफ खड़ा है। सुप्रीम कोर्ट ने आज जो भी फैसला दिया है हम उसका सम्मान करते हैं और उसका पालन करेंगे। बागी विधायकों को अगर कोई शिकायत थी तो सूरत या गुवाहाटी के बजाय मातोश्री आकर अपनी बात रखनी चाहिए थी। ShivSena हमसे कोई छीन नहीं सकता।
ShivSena एक परिवार है, इसे टूटने नहीं देंगे, मैं कहीं नहीं जा रहा। शिव सैनिकों से अनुरोध है कि बागी विधायकों के खिलाफ कोई प्रदर्शन ना करें। ये बयान ShivSena की ताकत को बताने के लिए काफी है और असली ShivSena Uddhav Thackeray के पास है। वहीं ShivSena नेता Sanjay Raut ने उद्धव के इस्तीफे के बाद एक ट्वीट किया है। Sanjay Raut ने लिखा, वास्तव में ठीक इस तरह हुआ। Sanjay Raut ने अपने इस ट्वीट के साथ एक तस्वीर भी साझा की है। तस्वीर में एक शख्स की पीठ पर खरोच के निशान हैं। इसके अलावा आज राउत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने कहा कि ShivSena सत्ता के लिए पैदा नहीं हुई है, सत्ता ShivSena के लिए पैदा हुई है। Uddhav Thackeray पर सभी का भरोसा है, हर जाति और धर्म के लोग उनका समर्थन करते हैं। सोनिया गांधी और शरद पवार को उन पर भरोसा है। इस्तीफे के साथ ही Uddhav Thackeray ने एक तरह से भविष्य के लिए अपने इरादे जाहिर कर दिए हैं। उन्होंने एकनाथ शिंदे पर तंज कसते हुए कहा कि उन्हें सत्ता के पेड़े मुबारक हों, मुझे तो आप लोगों का प्यार ही चाहिए। उद्धव ने कहा कि मैं नंबर गेम में नहीं जाता हूं, हो सकता है कि उन लोगों के पास बहुमत हो, लेकिन वह कैसे जुटाया गया है ये भी देखना चाहिए। Uddhav Thackeray ने इस दौरान मेरे पास मां है के अंदाज में कहा, मेरे पास ShivSena है। साफ है कि आने वाले दिनों में वो एक बार फिर से अपने पिता बाला साहेब ठाकरे की राह पर ही निकलने वाले हैं। इससे पहले बाला साहेब ठाकरे करीब पांच दशकों तक महाराष्ट्र की सियासत के सिरमौर रहे, लेकिन कभी सीएम, केंद्रीय मंत्री या फिर सदन का सदस्य बनने से वो दूर ही रहे। वो सरकारों को आशीर्वाद देने की भूमिका में ही रहे और किसी भी सरकार की नाकामी और सफलता की आंच उन तक नहीं पहुंची। शायद यही वजह थी कि ठाकरे परिवार हमेशा शिव सैनिकों के लिए श्रद्धा का केंद्र रहा, कभी निजी आलोचना नहीं हुई। उद्धव ने भले ही इस्तीफा दे दिया हो, लेकिन हार नहीं मानी है। उद्धव ने भी साफ कर दिया है कि एमवीए गठबंधन भी बना रहेगा। ये गठबंधन आने वाले बीएमसी चुनावों में बीजेपी और बागी शिंदे के लिए काल साबित होगा। इससे साफ है कि महाराष्ट्र की इस पॉलिटिक्स में ShivSena के पास पाने के लिए बहुत कुछ है। चलिए देखते हैं उद्धव के ढाई साल के कार्यकाल में क्या कुछ हुआ। Uddhav Thackeray ने साफ कर दिया कि गठबंधन सहयोगी कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का समर्थन तो उन्हें मिला, लेकिन अपनी ही पार्टी ShivSena का नहीं। सियासी रूप से कमजोर पड़ चुके Uddhav Thackeray ने पद छोड़ने से पहले ही सरकारी आवास वर्षा छोड़ दिया और वो अपना सामान समेटकर मातोश्री पहुंच गए। 28 नवंबर 2019 को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेकर Uddhav Thackeray महाराष्ट्र की राजनीति में खास असर रखने वाले ठाकरे परिवार के संवैधानिक पद पर बैठने वाले पहले व्यक्ति बने थे। ठाकरे का मुख्यमंत्री बनना महाराष्ट्र की राजनीति की ऐतिहासिक घटना थी। विचारधारा के दो विपरीत छोर पर खड़ी पार्टियां सियासी मजबूरियों की वजह से साथ आई और महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी गठबंधन बना। मुख्यमंत्री बनने के लिए Uddhav Thackeray ने बीजेपी के साथ दशकों चला गठबंधन तोड़ा। ShivSena और बीजेपी उन्नीस सौ चौरासी में करीब आई और उन्नीस सौ नवासी लोकसभा चुनाव से पहले दोनों दलों का गठबंधन हो गया। बीच में में कुछ समय के लिए इस गठबंधन में दरार आई। 2014 का महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव बीजेपी और ShivSena ने अलग अलग लड़ा, लेकिन चुनावों के कुछ समय बाद दोनों फिर साथ आ गए। हिंदुत्व ने ShivSena और बीजेपी को जोड़े रखा और 2019 में लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों पार्टियों ने मिलकर लड़ा। लेकिन सरकार गठन से ठीक पहले Uddhav Thackeray बीजेपी से अलग हो गए और विपरीत विचारधारा वाली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाई। Uddhav Thackeray की सरकार ने कई उतार चढ़ावों से गुजरते हुए ढाई साल पूरे किए और अब एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में पार्टी विधायकों की बगावत के बाद उद्धव ने उनतीस जून को इस्तीफा दे दिया। इसी के साथ Uddhav Thackeray के लगभग ढाई साल के कार्यकाल का अंत हो गया। Uddhav Thackeray जब मुख्यमंत्री बने थे तो लोगों की दिलचस्पी उनमें थी। पहली बार ठाकरे परिवार का कोई व्यक्ति संवैधानिक पद पर बैठा था। इससे पहले ठाकरे परिवार के किसी सदस्य ने कभी ना ही कोई चुनाव लड़ा था और ना ही कभी कोई संवैधानिक पद संभाला था। Uddhav Thackeray जब सत्ता में आए थे तब उनकी छवि बेदाग थी। उन पर कभी किसी तरह के भ्रष्टाचार का कोई आरोप नहीं लगा था। Uddhav Thackeray के कार्यकाल को देखा जाए तो उस पर कोविड महामारी हावी नजर आती है। विश्लेषक मानते हैं कि इन ढाई सालों में Uddhav Thackeray ने कोविड के खिलाफ तो जमकर काम किया। कोविड महामारी के दौरान Uddhav Thackeray मुख्यमंत्री के रूप में सोशल मीडिया पर सुपर एक्टिव थे और जनता से सीधा संवाद कर रहे थे। महामारी के दौरान हुए एक सर्वे में उन्हें देश के सर्वश्रेष्ठ पांच मुख्यमंत्रियों में शामिल किया गया था। महाराष्ट्र में अब एक बार फिर Devendra Fadnavis अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं। ShivSena के वरिष्ठ नेता और चार बार के पूर्व सांसद चंद्रकांत खैरे ने रविवार को कहा था कि ShivSena का मतलब संघर्ष है। खैरे ने इसके साथ ये भी भविष्यवाणी कर दी है कि पार्टी फिर से खड़ी होगी। लोग ShivSena पर भरोसा करते हैं और वो ShivSena प्रमुख दिवंगत बाला साहेब ठाकरे के विचारों से प्रेरित हैं। पार्टी फिर से मजबूती से खड़ी होगी। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।